हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं class4 की पठन अभियान द्वारा दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 59 एक्सप्लेन करने वाली हूँ। डेट है इसकी 31 मार्च 2022, 11th यानी ग्यारहवां वीक है, सप्ताह है और वर्कशीट की थीम है चमकते तारे। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, जब हमें कोई तोहफा देता है तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन रमा तोहफा मिलने के बाद भी उदास है। आइए नीचे दी गई कहानी को पढ़ते हैं और पता लगाते हैं कि रमा को क्या बात परेशान कर रही है। चलिए देखते हैं। एक शहर में एक छोटी सी लड़की रहती थी जिसका नाम रमा था। रमा को कान के बूंदे पहनना बहुत पसंद था। आज रमन, रमा का जन्मदिन है। उसके जन्मदिन पर उसकी दादी माँ ने उसे बहुत प्यारे चमकते हुए बूंदे तोहफे में दिए, जो एकदम तारों जैसे थे। उस रात आकाश में तारे नहीं दिख रहे थे, तो दादी ने कहा, मैंने आकाश के सारे तारे तोड़ लिए हैं और उनमें से सबसे अच्छे तारों से तुम्हारे बूंदे बनवा लिए। दादी की बात सुनकर रमा बहुत दुखी हो गई और गाने लगी, टिम टिम तारे झिलमिल तारे, कहाँ छुप गए हो तुम सारे, आओ प्यारे तारे आओ, आकाश में दिए जलाओ। रात को रमा के सपने में एक परी आई और उन्होंने कहा, चिंता मत करो रमा, मेरे पास आकाश के लिए हजारों नए तारे हैं। रमा अचानक से जाग गई और उसने देखा कि पूरा आसमान तारों से जगमगा रहा है। रमा ने अपनी बूंदें दोबारा पहने और उसकी आंखों भी, आंखें भी तारों की तरह चमक उठी। रमा अब बहुत खुश थी। तो ये कहानी थी हमारी। कहानी के अनुसार निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न, दादी माँ रमा के लिए जन्मदिन पर कौन सा तोहफा लेकर आई थी? उत्तर नंबर एक होगा, उसके जन्मदिन पर उसकी दादी माँ ने उसे बहुत प्यारे चमकते हुए बूंदे तोहफे में दिए, जो एकदम तारों जैसे थे। प्रश्न दो, अगर आपको परी से कोई तोहफा मांगना हो तो आप क्या मांगेंगे, बताइए। उत्तर नंबर दो, यदि मुझे परी मिल जाए तो मैं अपने और अपने दोस्तों के लिए ढेर सारे खिलौने मांगना चाहूँगा। अगर आप गर्ल हैं तो चाहूँगी लिखेंगे। मैं परी से अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें मांगूंगा, गर्ल हैं तो मांगूंगी लिखेंगे।
मैं अपने लिए ढेर सारी खुशियाँ और रोमांचक कहानियों की पुस्तकें भी देने के लिए कहूँगा। और फिर से अगर आप गर्ल हैं तो कहूँगी लिखेंगे। मैं उससे कहूँगा या फिर कहूँगी कि वह मुझे पूरी दुनिया की सैर कराए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप अपने परी से, अगर आपको परी दिखे तो आप मांग सकते हैं, है ना। ये उत्तर नंबर दो हो जाएगा। और अब है आओ बातचीत करें। अब इसमें देखिए प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखो। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहा आदमी क्या बातें कर रहा होगा? अनुमान लगाकर उनकी संवाद, उसका जो संवाद है यानी बातचीत है, उसको ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक या अध्यापिका को बताइए। तो हो सकता है ये बोल रहा हो सब्जियां सब्जियां, ताज़ी ताज़ी सब्जियां, क्योंकि जो वेंडर्स होते हैं, जो सब्जी बेचने वाले होते हैं, वो ऐसे ही ठेला लेकर बोलते हैं सब्जियां ले लो, है ना। तो ये आप लिख सकते हैं इसके बातचीत में। तो ये हमारी आज की वर्कशीट थी एंड आई होप आपको वर्कशीट समझ आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.